प्रश्न तीन, निम्नांकित दशमलव संख्याओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। प्रश्न तीन क्या है? पाँच दशमलव चार दो कौमा दो दशमलव पाँच तीन कौमा चार दशमलव शून्य पाँच एक कौमा दो दशमलव चार आठ शून्य दशमलव शून्य एक शून्य दशमलव शून्य पाँच आठ। तो इसको क्या करना है? आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। आरोही क्रम मतलब हुआ बढ़ते क्रम, यानी छोटा से बड़ा। तो इसको आरोही क्रम में यानी बढ़ते क्रम, छोटा से बड़ा में इसको सजाना है। तो देखिए सबसे छोटा कौन है यहाँ पे? तो दशमलव के पहले यहाँ पाँच है, यहाँ पे दो है, यहाँ चार है, यहाँ दो है, यहाँ शून्य है, यहाँ शून्य है। तो शून्य वाला सबसे छोटा होगा। अब ये दोनों में देखते हैं कि सबसे छोटा कौन है, ये दोनों में छोटा कौन है। तो शून्य दशमलव शून्य एक, शून्य दशमलव शून्य पाँच। देखिए दशमलव के पहले शून्य है, यहाँ भी पहले शून्य है, तो इससे पता नहीं चल रहा है कौन बड़ा है। अब दशमलव के बाद में पहला अंक शून्य है, यहाँ भी दशमलव के बाद में पहला अंक शून्य है, तो इससे भी नहीं पता चल रहा है कौन बड़ा है। तो दशमलव के बाद दूसरा अंक एक है, दशमलव के बाद दूसरा अंक क्या है? पाँच है, तो पाँच बड़ा होता है एक से। इसका मतलब हुआ कि शून्य दशमलव शून्य पाँच आठ बड़ा है इससे, यानी सबसे छोटा हुआ शून्य दशमलव शून्य एक। सबसे छोटा कौन हुआ? शून्य दशमलव शून्य एक। इससे बड़ा यानी शून्य दशमलव शून्य एक से बड़ा हुआ शून्य दशमलव शून्य पाँच आठ। अब शून्य दशमलव शून्य पाँच आठ से बड़ा कौन है? तो देखिए दशमलव के पहले दो है, यहाँ दशमलव के पहले पाँच है, यहाँ पे दशमलव के पहले चार है, यहाँ दशमलव के पहले दो है, तो दो वाला सबसे छोटा है ये चारों में। तो यहाँ पे दो दशमलव, देखिए यहाँ भी दो है दशमलव के पहले, तो ये दोनों में कौन बड़ा है? तो दशमलव के बाद यहाँ पाँच है, यहाँ पे दशमलव के बाद चार है, तो पाँच बड़ा होता है चार से। इसका मतलब हुआ कि दो दशमलव पाँच तीन बड़ा है किससे? दो दशमलव चार आठ से, तो ये छोटा हुआ, यानी दो दशमलव चार आठ लिख लेंगे। उसके बाद लिख लेंगे दो दशमलव पाँच तीन, दो दशमलव पाँच तीन, उसके बाद अब देखिए दशमलव के पहले चार है, यहाँ दशमलव के पहले पाँच है, तो पाँच वाला बड़ा होगा इससे, यानी पाँच दशमलव चार दो चार दशमलव शून्य पाँच एक से बड़ा होगा। तो इसको लिख लेते हैं चार दशमलव शून्य पाँच एक। सबसे बड़ा कौन है? सबसे बड़ा देखिए पाँच दशमलव चार दो है, तो इसको अंत में लिख लेंगे पाँच दशमलव चार दो। तो ये हो गया आरोही क्रम में, यानी सबसे छोटा सबसे पहले, उससे बड़ा, उससे बड़ा और अंत में सबसे बड़ा। तो आरोही क्रम मतलब बढ़ते क्रम में, देखिए बढ़ रहा है धीरे धीरे, सबसे छोटा उसके बाद बढ़ा, उसके बाद और बढ़ा, यानी बढ़ते क्रम में है, आरोही क्रम में है। तो इस तरह इसको सजाएंगे। प्रश्न चार, निम्न निम्नांकित दशमलव संख्याओं को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। तो प्रश्न चार है अवरोही क्रम में, तो प्रश्न है दो दशमलव तीन दो कौमा दो दशमलव चार एक कौमा दो दशमलव तीन चार चार दशमलव सात एक तीन दशमलव शून्य एक और क्या है शून्य दशमलव सात पाँच चार। यह है प्रश्न। तो दो दशमलव तीन दो, दो दशमलव चार एक, दो दशमलव तीन चार, चार दशमलव सात एक, तीन दशमलव शून्य एक, शून्य दशमलव सात पाँच चार। तो अवरोही क्रम में कह रहा है, यानी घटते क्रम में, बड़ा से छोटा। अवरोही क्रम मतलब क्या हुआ, घटते क्रम, बड़ा से छोटा। तो यहाँ पे सबसे बड़ा कौन है, उसको सबसे पहले लिखेंगे। तो देखिए दशमलव के पहले यहाँ दो है, यहाँ पे दशमलव के पहले दो है, यहाँ दशमलव के पहले दो है, यहाँ दशमलव के पहले चार है, दशमलव के पहले तीन है, दशमलव के पहले शून्य है। तो सबसे बड़ा हो गया दशमलव के पहले क्या है, चार है, यानी चार दशमलव सात एक सबसे बड़ा होगा, क्योंकि चार सबसे बड़ा है देखिए दशमलव के पहले। तो सबसे पहले हो जाएगा चार दशमलव सात एक, चार दशमलव सात एक सबसे बड़ा है। तो अब इससे छोटा तो देखिए चार से छोटा तीन, यानी दशमलव के पहले यहाँ पे चार है, यहाँ पे दशमलव के पहले तीन है, तो इससे छोटा होगा तीन दशमलव शून्य एक। अब इससे छोटा कौन है, तीन दशमलव एक से छोटा कौन है यहाँ पे, तो तीन दशमलव एक से थोड़ा सा छोटा, देखिए यहाँ पे दो है, यहाँ भी दो है, यहाँ भी दो है दशमलव के पहले, ठीक है। तो ये तीनों, तो ये तीनों में दशमलव के पहले दो है, इससे नहीं पता चल रहा है। अब दशमलव के बाद यहाँ तीन है, दशमलव के बाद चार है, दशमलव के बाद तीन है, तो दशमलव के बाद चार, देखिए चार तीन से बड़ा होता है, यानी दो दशमलव चार एक ये होगा। अब दो दशमलव चार एक से थोड़ा सा छोटा, तो देखिए दो दशमलव तीन दो, दो दशमलव तीन चार, तो दशमलव के पहले दो है, यहाँ भी दशमलव के पहले दो है, दशमलव के बाद तीन है, दशमलव के बाद तीन है पहला अंक। अब दशमलव के बाद दूसरा अंक दो है, दशमलव के बाद दूसरा अंक चार है, यानी दो दशमलव तीन चार, देखिए चार बड़ा होता है दो से, दशमलव के बाद दूसरा अंक चार है, दशमलव के बाद दूसरा अंक दो है, तो चार बड़ा होता है दो से, यानी दो दशमलव तीन चार बड़ा होगा दो दशमलव तीन दो से, तो लिख लेंगे दो दशमलव तीन चार। उसके बाद अब दो दशमलव तीन चार से थोड़ा सा छोटा, तो देखिए तो इसको लिख लेंगे दो दशमलव तीन दो, और सबसे छोटा हो गया शून्य दशमलव सात पाँच चार, तो सबसे बड़ा चार दशमलव सात एक, इससे थोड़ा सा छोटा तीन दशमलव शून्य एक, इससे थोड़ा सा छोटा दो दशमलव चार एक, इससे थोड़ा सा छोटा दो दशमलव तीन चार, इससे थोड़ा सा छोटा दो दशमलव तीन दो और इससे थोड़ा सा छोटा शून्य दशमलव सात पाँच चार। तो अवरोही क्रम में कह रहा था, यानी घटते क्रम में, तो सबसे बड़ा को सबसे पहले लिखना है, उससे छोटा, उससे छोटा और अंत में सबसे छोटा। तो इस तरह हम इसको सजाएंगे। प्रश्न पाँच, निम्नांकित में सबसे बड़ी और सबसे छोटी दशमलव संख्या ज्ञात करें। प्रश्न पाँच का ए शून्य दशमलव छः, शून्य दशमलव सात सात सात, फिर है दो, फिर है चार दशमलव चार, फिर है तीन, फिर है पाँच दशमलव पाँच। तो क्या कह रहा है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी दशमलव संख्या ज्ञात करें। तो लिखेंगे सबसे बड़ी, सबसे बड़ी संख्या इसमें कौन है? तो देखिए दशमलव के पहले शून्य है, यहाँ दशमलव के पहले शून्य है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे दशमलव के पहले चार है, यहाँ पे तीन है, दशमलव के पहले पाँच है। तो पाँच वाला सबसे बड़ा होगा। देखिए दशमलव के पहले जो पाँच है वो सबसे बड़ा है, तीन से भी बड़ा है पाँच। पाँच क्या होता है? तीन से बड़ा। देखिए दशमलव के पहले वाला अंक तो पाँच तीन से भी बड़ा है, दो से भी बड़ा है, चार से भी बड़ा है पाँच। तो दशमलव के पहले जो पाँच है वो तीन से भी बड़ा है, चार से भी बड़ा है, दो से भी बड़ा है, यानी सबसे बड़ी संख्या हो गया पाँच दशमलव पाँच। तो इन सब में सबसे बड़ी संख्या हो गया पाँच दशमलव पाँच, कॉमा देंगे। सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी संख्या इसमें कौन है? तो देखिए ये दोनों में सबसे छोटा कौन है? तो यहाँ पे शून्य दशमलव छः, यहाँ पे शून्य दशमलव सात सात सात। तो दशमलव के पहले शून्य है, यहाँ भी दशमलव के पहले शून्य है, तो इससे नहीं पता चल रहा है। दशमलव के बाद पहला अंक छः है, दशमलव के बाद पहला अंक सात है। तो दशमलव के बाद यहाँ पे देखिए पहला अंक सात है, यहाँ पे दशमलव के बाद पहला अंक छः है, तो सात बड़ा होता है छः से, यानी शून्य दशमलव छः छोटा है शून्य दशमलव सात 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 से, तो शून्य दशमलव छः सबसे छोटी संख्या है। बी, बी में क्या है? तीन कौमा शून्य दशमलव दो पाँच, दो दशमलव छः दो पाँच, तीन दशमलव आठ, शून्य दशमलव छः। तो सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या इसमें कौन है? तो दशमलव के पहले शून्य है, यहाँ तीन है, यहाँ दशमलव के पहले दो है, यहाँ दशमलव के पहले तीन है, यहाँ दशमलव के पहले शून्य है। तो देखिए दशमलव के पहले तीन सबसे बड़ा होगा, ठीक है, तो यहाँ पे तीन है, यहाँ पे सिर्फ तीन है। देखिए यहाँ पे तीन दशमलव आठ है, यहाँ दशमलव के पहले तीन है, यहाँ भी तीन है, लेकिन यहाँ पे दशमलव के बाद आठ है, यहाँ पे कुछ नहीं है दशमलव के बाद। तो तीन दशमलव आठ सबसे बड़ा हो गया इन सब में, तो लिख लेंगे तीन दशमलव आठ सबसे बड़ी संख्या, कॉमा सबसे छोटी संख्या। अब देखिए दशमलव के पहले शून्य है, यहाँ भी दशमलव के पहले शून्य है, तो ये दोनों में से जो छोटा होगा वही सबसे छोटी संख्या होगा, क्योंकि दशमलव के पहले शून्य है ये दोनों में। अब दशमलव के बाद दो है पहला अंक, दशमलव के बाद छः है पहला अंक, तो दशमलव के बाद पहला अंक दो है, तो दो छोटा होता है छः से, यानी शून्य दशमलव दो पाँच सबसे छोटी संख्या हो गया। तो इन सब में सबसे छोटी संख्या क्या हो गया, शून्य दशमलव दो पाँच।